नमस्कार, India Speaks Daily में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मिंटू झा। यूपी के बाहुबली नेता mukhtar ansari के बेटे abbas ansari को supreme court ने आर्म्स एक्ट के केस में अंतरिम राहत दे दी है। इसके साथ ही यूपी सरकार को निर्देश दिया गया है कि वह आगामी आदेश तक कोई प्रतिबंधात्मक कार्रवाई न करें। abbas ansari की याचिका पर supreme court ने यूपी सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। abbas ansari मऊ से सुभासपा के विधायक हैं। गत दिवस एमपी एमएलए कोर्ट ने उनकी संपत्ति जब्त करने का आदेश दिया है। abbas ansari के खिलाफ यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान भड़काऊ भाषण देने के आरोप में मऊ में केस दर्ज किया गया था। मामले में एसीजेएम एमपी एमएलए कोर्ट ने विधायक अंसारी व उसके भाई उमर अंसारी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। अंसारी पर आरोप है कि वर्ष 2012 में लखनऊ से जारी किए गए शस्त्र लाइसेंस को बगैर सूचना दिए ही उन्होंने अपने दिल्ली के पते पर ट्रांसफर करा दिया था। इसके बाद मामला कोर्ट में पहुंचा और कोर्ट में लगातार गैर हाजिरी के कारण सांसद विधायकों की विशेष कोर्ट ने abbas ansari की संपत्ति कुर्क करने के आदेश दिए। सांसद विधायक कोर्ट के न्यायाधीश अमरीश श्रीवास्तव ने सीआरपीसी की धारा तिरासी के तहत लखनऊ की महानगर पुलिस की अर्जी का संज्ञान लेते हुए कुर्की आदेश दिया। मामले की अगली सुनवाई के लिए 17 नवंबर की तारीख तय की है। कोर्ट ने उन्हें भगोड़ा भी घोषित किया। उधर गैंगस्टर एक्ट के मामले में बांदा जेल में बंद पूर्व विधायक mukhtar ansari की पेशी मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुई। विशेष न्यायाधीश एमपी एमएलए कोर्ट दिनेश कुमार चौरसिया ने मामले में साक्ष्य के लिए 9 नवंबर की तिथि तय की। मामला दक्षिण टोला थाना क्षेत्र का है। अभियोजन के अनुसार तत्कालीन प्रभारी निरीक्षक दक्षिण टोला निहार नंदन की तहरीर पर फर्जी असलाह प्रकरण मामले में दर्ज हुए मुकदमे को आधार बनाकर mukhtar ansari, इसराइल अंसारी, सलीम और अनवर शहजाद के विरुद्ध गैंगस्टर एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। पुलिस ने विवेचना के बाद आरोप पत्र कोर्ट में प्रेषित किया। मामले में मंगलवार को साक्ष्य होना था, लेकिन कोई साक्षी कोर्ट में उपस्थित नहीं हुआ, जिस पर एडीजे ने मामले में साक्ष्य के लिए 9 नवंबर की तिथि तय कर दी। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए बने रहिए India Speaks Daily के साथ। धन्यवाद।